आपने अलसी के फायदे तो बहुत सुने होंगे और नहीं सुने तो मैं आपको कुछ इसके बेनेफिट्स बताना चाहूंगे फ्लैक सीट्स में प्रोटीन, काप्स, फाइबर, ओमेगा 3, फैटी एसीड, कैल्शियम, आइरन, पोटेशियम, विटामिन B1 तो B6 जैसे मिनरल्स होते हैं इससे कैंसर का रिस्क कम होता है, ये कोलेस्ट्रॉल को ठीक कर रखता है, ब्लेड प्रेशर कम करता है, शुगर कंट्रोल रखता है और सबसे अच्छा आपका वेट कंट्रोल रखेगा हेलो फ्रेंस, वेलकम बैक टू माई चैनल, मैं पुनमजा, भानस भात में आप सबका स्वागत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं अलसी की प्री मिक्स पाउडर और चटनी, जैसे नौर्ट साइड में तीसी भी कहा जाता है और महारास्टर में इसे जवसाची चटनी भी कहते हैं और यह महारास्टरा में चटनी बहुत फेमस है और हाँ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे प्लीज लाइक और शेर जरूर करें और आगे बढ़ने में हमारी मदद करें तो आईए देख लेते हैं इसे मिनाने के लिए हमें इंग्रीडियन्स क्या-क्या चाहिए इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी अलसी या फिर ये तकरीबन 200 ग्राम होगा और नमक आपके स्वादा नुसर एक आधा कटा हुआ नीमबू और दो हरी मिर्च इन सबको आप पहले अच्छे से अरेंज करके रख ले और आईए अब देखते इसे बनाने का प्रोसेस क्या है गैस वान करके कडाई को गर्म कर लेना है और अब इसमें हम अलसी डाल देंगे और इसे कंटीनियू चलाते रहना है लो टू मीडियम फ्लेंप इसकी जब सौंधी-सौंधी खुश्बू आपको आने लगे या फिर इस तरह से जब यह चटकने लगे इसका मतलब है यह भून करके तयार है तो बस आप गैस बंद कर दे और गैस बंद करने के बाद इसे कंटीनियू चलाते रहें परना यह नीचे से जल जाएगा अगर आप इसे छोड़ देंगे तो और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं अब एक ग्राइंडिंग जार ले और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है तो इसे आप अच्छे से सबको ग्राइंड कर लें पाउडर फॉर्म में हमारे पास क्वांटिटी अलसी की जादा है इसलिए हम दो तीन बार में ग्राइंड कर लेंगे और सबको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ये देखिए इस तरह से हमें इसे पाउडर फॉर्म में ब्लेंड कर लेना है तो अलसी का प्री मिक्स पाउडर बनकर तयार है अब हम आधा से जादा इसमें से एक कटोरी में निकाल लेते हैं और आधा पाउडर जो बचेगा उ किसी कार्च के डब्बे में रख और उसे आप महिनों तक यूज कर सकते हैं बस ध्यान रहे कि इसमें पानी जरा से भी नहीं लगना चाहिए वरना यह खराब हो जाता है इसमें सीलन आ जाता है अब हमें फिर से मिक्सी जार लेना है और उसमें जो आधा पाउडर बचा है अट कर देना है हरी मिर्ट आपने हिसाब सफ ऐसे पानी अट कर देगा इसमें पानी बस उतना ही एड करना है जिसे एक बन जाए और मिक्सी को बढ़न करके उसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे तो यह देखिए इस तरह से पेस्ट बना लेना है बहुत अच्छी आप जरूर इसे बना कर देखिए, इसका अरोमा बहुत अच्छा होता है, अब इसे हम एक बाटी मैचे से निकाल देंगे, ये देखिए चटनी भी बन करके तयार है, इसे आप रोज अपने खानों में शामिल करें, बहुत फायदे मन होता है, गर्मा गरम डाल चावल के साथ ये बहुत जादा टेस्टी लगता है, प्रीमिक्स पाउडर को स्टोर करते टाइम, उसमें आप आधा छोटी चमच नमक डाल के मिला कर रख ले, इसे वह जल्दी खराब नहीं होगा, और इसे आप किसी भी सबजी में डाल सकते, या फिर इसका पराठा बना सकते आता में दाल करके, तो आप इसे डिफरेंट स्टाइल में बनाईए और खाईए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए में आपाओाई